हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका studydialogues में। इस सेशन में हम आठ मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs को डिस्कस करेंगे और इन सभी क्वेश्चंस के जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनते हैं, जो एग्जाम में क्वेश्चंस बनकर आ सकते हैं, हम उन सभी को डिस्कस करेंगे। तो इस डिस्कशन को बीच में स्किप ना करें और मेरी गारंटी है कि आप एग्ज़ाम में बेहतर मार्क्स लेकर आएंगे, इसलिए वीडियो को एंड तक बने रहें, एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, which of, which city of India topped in Swachh Survekshan award. India के कौन से शहर ने, यहाँ पर शहर की बात हो रही है, ठीक है, इंडिया के कौन से शहर ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? हैदराबाद, इंदौर, दिल्ली या भोपाल, किसने किया है? तो इसका सही आंसर है इंदौर। इंदौर ने किया है पहला स्थान प्राप्त, ठीक है। अब इंदौर, ये, ये शहर की बात हो रही है यहाँ पर कि कौन से शहर ने प्रथम स्थान प्राप्त करा है, ठीक है। तो इंदौर के साथ यहाँ पर सूरत ने भी प्रथम स्थान प्राप्त करा है। इन दोनों ने फर्स्ट पोजीशन को शेयर करा है, ठीक है, शहर की अगर उसमें देखा जाए तो। और वैसे अगर सिर्फ इंदौर को देखें, इंदौर ने सातवीं बार कॉन्जिक्यूटिवली, मतलब लगातार सातवीं बार ये टॉप पोजीशन इसने हासिल करी है, ठीक है। और ये जो अवार्ड्स है ना, स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड जिनकी हम बात कर रहे हैं, ये स्वच्छ भारत अभियान के अंदर दिए जाते हैं। किसके अंदर दिए जाते हैं? स्वच्छ भारत अभियान, इसके अंदर दिए जा रहे हैं, क्लीनलीनेस के लिए दिए जा रहे हैं। और कौन सी मिनिस्ट्री है? मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन अफेयर्स, ठीक है। अर्बन अफेयर्स का मतलब क्या है कि यहाँ पर शहरों की बात हो रही है, तो इसलिए शहर है ये, ठीक है। अच्छा, अब अगर हम स्टेट की बात करें कि स्टेट की कैटेगरी में फर्स्ट नंबर पर कौन है, तो वो है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र है स्टेट की कैटेगरी में। लेकिन यहाँ पर क्या था, यहाँ शहर था, यहाँ हमने शहर देखा है कि इंदौर शहर है जो कि मध्य प्रदेश का है, आपको पता होगा इंदौर मध्य प्रदेश का है। सूरत कहाँ का है? सूरत गुजरात का है। लेकिन फिर भी अगर स्टेट में देखा, स्टेट वाइज अगर देखा जाए तो महाराष्ट्र पहले नंबर पर है और फिर है मध्य प्रदेश, उसके बाद है छत्तीसगढ़ और फिर है ओडिशा और फिर है तेलंगाना, ठीक। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ देखो, अब हम यहाँ पे भी देख सकते हैं कि यहाँ पर इंदौर भी फर्स्ट है और सूरत भी फर्स्ट है क्लीन सिटी में। किस में है ये दोनों? शहर में है, शहर की जो कैटेगरी है उसके अंदर है ये, ठीक है। चलो अब आता है सेकंड क्वेश्चन, इकोवेरिन, ये जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है बिटवीन इंडिया और कौन सी कंट्री में है ये? ये संयुक्त सैन्य अभ्यास की बात हो रही है यहाँ पे। इकोवेरिन किन दो देशों के बीच होती है? श्रीलंका, इंडोनेशिया, म्यांमार या मालदीव? तो इसका सही आंसर है मालदीव, ठीक है। इकोवेरिन किसके बीच में हो गई? मालदीव और इंडिया के बीच में हो गई।
अच्छा, अब अगर श्री इंडिया और श्रीलंका की बात करें, किसकी? इंडिया और श्रीलंका की, तो यहाँ पर होती है मित्र शक्ति, मित्र शक्ति, ठीक है, या मित्र शक्ति है। और इंडोनेशिया और इंडिया के बीच में ये होती है गरुड़ शक्ति। कौन सी शक्ति? दोनों ही शक्ति हैं, गरुड़ शक्ति हैं, पड़ोसी हैं तो शक्ति की तरह देखा जा रहा है। और म्यांमार जो है ये है इम्बैक्स, इम्बैक्स। अब देखो इसको कैसे याद करूँगे, ये बहुत डिफरेंट लग रहा है, है ना, इम्बैक्स। इम्बैक्स का मतलब है ये हो गया इंडिया, ये हो गया म्यांमार, ये है बाईलैटरल, मतलब दो देशों के बीच में ये हो गई एक्सरसाइज, ठीक है। अब देखो जैसे ही हमारा इंडिया है, ठीक है, यहाँ पे आता है श्रीलंका, थोड़ी दूरी पर ऐसे जाएंगे तो यहाँ पर इंडोनेशिया है, तो ये जो बहुत ज़्यादा पास में है हमारे श्रीलंका, तो ये बहुत पास हो गया, ऐसे बहुत कम डिस्टेंस पर है, तो ये हमारा क्या बन गया, मित्र। ये याद करने का तरीका है ऐसे, जैसे हम कुछ भी अपनी तरफ से बनाकर, छोटी सी स्टोरी बनाकर ट्रिक के रूप में जो याद करते हैं, ये वो है, ठीक है। श्रीलंका है, बहुत पास में है, तो ये, ये भी हमारी शक्ति है, कौन सी? मित्र, क्योंकि बहुत पास में है। ये अब थोड़ी दूरी पर जाएंगे तो यहाँ पर देखो बीच में समुद्र है, तो यहाँ पर उड़ कर जाएंगे हम, ऐसा एक ट्रिक के रूप में ले रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो इंडोनेशिया है उसको हम याद करेंगे कैसे? गरुड़, गरुड़, क्योंकि गरुड़ पक्षी था तो उड़ कर जाएगा, दूरी तय करनी है, ठीक है, तो गरुड़ शक्ति हो गई। ये याद करने का तरीका बताया ऐसा, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है शिकागो कन्वेंशन। यहाँ शिकागो कन्वेंशन की बात हो रही है, which of the following options. Chicago convention जो है वो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में बार बार आ रही है एरोप्लेन्स वगैरह को लेकर। ये किससे संबंधित है, किस चीज़ से संबंधित है ये? क्या ये कन्वेंशन रिफ्यूजीज से संबंधित है, या फिर डीकार्बोनाइजेशन, या फिर चाइल्ड लेबर से, या फिर convention on international civil aviation? तो इसका सही आंसर है convention on civil aviation labour. Civil aviation labour का मतलब है जो भी जिस कंट्री से जो domestic flights, international, sorry domestic नहीं, इंटरनेशनल फ्लाइट्स जो जाती हैं एक देश से दूसरे देश में जो उड़ान भरती हैं, ये उनके बारे में कन्वेंशन है कि उनमें रूल्स रेगुलेशंस कौन-कौन से होने चाहिए। तो पहले तो हम ये देख लेते हैं कि शिकागो कन्वेंशन जो है ये 1944 में एस्टेब्लिश हुई थी, ठीक है। किस में हुई थी? 1940 में एस्टेब्लिश हुई थी। किसके अंडर हुई थी? अब ये किसके अंडर हुई थी? ये हुई थी international, international civil aviation organisation, इसके अंदर ये शिकागो कन्वेंशन एस्टेब्लिश हुई थी 1944 में। अब इंडिया इसका मेंबर बना था 1947 में बना था, ठीक है। और ये इसने रेटिफाई भी कर दिया था। ये पूरे वर्ल्ड जो है ना, हमारा पूरा वर्ल्ड, उसमें सारे देश एक दूसरे देशों के साथ एक सहयोग करते हैं, ठीक है। कैसे? अब देखो, जैसे अगर हम देखें कि, अ, देखो ये है अमेरिका, ये हो गया हमारा ये, और यहाँ पे है इंडिया, यहाँ पर है ऑस्ट्रेलिया। ये रफ डायग्राम है वैसे ही। अब देखो अगर कोई भी उड़ान इंडिया से भरी जाएगी, कोई भी एरोप्लेन, ठीक है, कोई भी एरोप्लेन अगर मानो यूरोप में जा रहे हैं, ये यूरोप का एरिया है, ठीक है, ये यूरोप का एरिया है, तो जब भी एरोप्लेन जाते हैं तो एक देश से दूस कई देशों से के जो एयर स्पेस होता है ऊपर का, वहाँ से उड़कर जाते हैं। क्योंकि क्या होता है कि हर देश की जो लैंड होती है उसकी बाउंड्री से जितना भी उसका आसमान है वो उसी देश की सॉवरेनिटी होती है। तो हर देश का आसमान पे उसी देश का अधिकार होता है। तो यहाँ पर क्या है, अब यहाँ पर तो एरोप्लेन जो है वो कई देशों से ऊपर उड़कर चला गया, तो अब कोई परेशानी ना हो, कोई लड़ाई झगड़े ना हो, तो जितने भी इस शिकागो कन्वेंशन के जो सदस्य देश हैं वो एक सहमति पर आए हैं कि हाँ ठीक है हम अलाउ करेंगे। नहीं तो क्या होगा, नहीं तो ये जो एरोप्लेन्स में है इन्हें बहुत लंबा रास्ता काट कर जाना पड़ेगा, समुद्र के रास्ते, पानी के रास्ते, ठीक है, कि किसी देश पर हम ना जाएँ। अब बताओ इसको कुछ फ़ायदा होगा? ये तो पानी की शिपकी जैसे कि बराबर हो गया। अब एरोप्लेन जो बनाए गए थे, जो किसने डिस्कवरी करी होगी, उसने कैसे डिस्कवर करी होगी, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हम कवर करें। और जब हम जब हम डिस्टेंस ही इतना लंबा वाला डिस्कस करें, वो कवर कर लेंगे, तो इन एरोप्लेन को कुछ फ़ायदा होगा? नहीं होगा। तो फिर इसीलिए सारे देशों ने, वर्ल्ड ने एक क्या करा, एक आवाजाही के लिए ये आसान आसान तरीका हो जाए तो सारे देश मिलकर आए। इन्होंने सहमति बिठाई कि हाँ ठीक है, हम जहाज़ों को एक दूसरे देशों के ऊपर से उड़ने देंगे और ये हमारे लिए बहुत आसान है, बहुत ही कम टाइम लगेगा, बहुत ही कम फ्यूल खर्च होगा। तो इसके अंदर यही सारी सेफ्टी की बातें होती हैं, ये एयरक्राफ्ट के रजिस्ट्रेशंस की बात होती है कि एयर ट्रैफिक को कंट्रोल किस तरह से करा जाए और एनवायरनमेंट को भी साथ ही साथ प्रोटेक्शन करके चला जाए, पोल्यूशन वगैरह ना हो। ये उस चीज़ से रिलेटेड है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में बहुत ज़्यादा है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, Which of the following Indian states do not share an international border with Myanmar? अब इंडिया के, भारत के कैसे कौन से राज्य हैं जो कि म्यांमार से अपनी सीमा को साझा नहीं करते हैं, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मिजो मिजोरम या नागालैंड। तो इसका आंसर है आसाम। चलो इसको इसमें देख लेते हैं मैप में, देखिए। अच्छा ये देखो, ये यहाँ पर ये आसाम है, ठीक है, ये है आसाम, ये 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 आसाम है। और जैसे ये पूरा इंडिया है, यहाँ पर ये पूरा इंडिया दिखा रखा है, ये इंडिया दिखा रखा है। तो अब देखो ये जो बाउंड्री है ना, ये ये जो बाउंड्री है, ये, ये इधर का जो हिस्सा आएगा वो आएगा म्यांमार, ठीक है, और इधर जो है वो पूरा इंडिया आ रहा है। अब इंडिया में नॉर्थ ईस्ट रीजन ये वाला है, ये नॉर्थ ईस्ट रीजन है ये वाला, ठीक है। अब उस नॉर्थ ईस्ट रीजन में देखो ये अरुणाचल प्रदेश हो गया ये वाला, ठीक, ये नागालैंड हो गया, ये मणिपुर हो गया और ये हो गया मिज़ोरम। अब देखो सबसे बड़ी बाउंड्री अरुणाचल प्रदेश के साथ होती है, सबसे लॉन्गेस्ट, सबसे बड़ी बाउंड्री जो कि म्यांमार के साथ शेयर करता है वो अरुणाचल प्रदेश करता है। फिर ना, ये, ये नागालैंड है, यहाँ पर देखो ये नागालैंड के नीचे नागालैंड है, मणिपुर है और मिज़ोरम है, और असम तो बीच में ही है। ठीक है, असम जो है ये बीच में ही आ रहा है, ये इंटरनेशनल बॉर्डर से टच नहीं है, ये म्यांमार के से टच नहीं है, ये अपने ही नॉर्थ ईस्ट के अंदर ही अंदर समाया हुआ है। ठीक है, तो अगर हम देखें ऑप्शंस में, ऑप्शंस में अगर हम देखें दोबारा तो क्या आएगा इसका, असम आएगा। क्या आंसर आएगा, असम। ठीक है, चलो अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है नेशनल रोड सेफ्टी वीक। ठीक है, यहाँ पर राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह की बात हो रही है। राष्ट्रीय मतलब हमारे ही देश का है और सड़क सुरक्षा सप्ताह है। ठीक है, नेशनल रोड सेफ्टी वीक कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो 17 से 24 जनवरी, 3 से 9 जनवरी, 17 से 24 जनवरी, ओ सॉरी फरवरी, या 7 से 11 अप्रैल। तो देखो इसका एक ऑप्शन और आना था, वो था 11 से 17 जनवरी। ठीक, इनमें से, इनमें से कोई नहीं है, ये, ये नहीं है, ये है 11 से 17 जनवरी। अब ये क्यों मनाया जाता है? ये क्योंकि देखो अब पॉपुलेशन धीरे धीरे बढ़ रही है तो रोड पर एक्सीडेंट भी बढ़ रहे हैं, तो इस चीज़ के लिए गवर्नमेंट ने पूरा सप्ताह, पूरा वीक ही डेडिकेट कर दिया है कि रोड सेफ्टी के अवेयरनेस के लिए मनाया जाए। तो इसमें अवेयरनेस फैलाई जाती है। अब अवेयरनेस किस तरह की, ये देखो ज़्यादातर एक्सीडेंट क्यों होते हैं? क्योंकि लोग जो होते हैं रेड लाइट्स को नहीं मानते, मानते हैं नहीं मानते, ना रेड लाइट को मानते ना ग्रीन लाइट को मानते। तो नॉर्मली क्या होना चाहिए कि रेड लाइट हो तो हमें नहीं क्रॉस करना है, ग्रीन लाइट में क्रॉस करना है। या फिर अगर हम बोलें कि हेलमेट्स हमें पहनने चाहिए तो उनका भी नहीं मानते, तो ठीक है, तो इसमें हेलमेट की अवेयरनेस दी जाती है। इसी तरह से जेब्रा क्रॉसिंग्स होती हैं, जेब्रा क्रॉसिंग से क्रॉस करना चाहिए लेकिन नहीं करते हैं। ठीक है, तो इस तरह की जागरूकता फैलाई जाती है सिटीजन्स के बीच में। ठीक है, तो अब इसी को लेकर अगर हम थीम की बात करें, ठीक, थीम 2024 का जो थीम है वो है be a road safety hero. क्या है कि रोड सेफ्टी के हीरो बनो। रोड सेफ्टी के हीरो कैसे बनोगे? जब ये सारे तुम लोग रोड सेफ्टी की बातों का ध्यान रखोगे, अवेयरनेस फैलाओगे, ठीक है, और खुद ध्यान रखोगे, दूसरों को बताओगे। और 2000 अगर 23 की बात करें तो थीम था सड़क सुरक्षा और जीवन रक्षा। ठीक है, चलिए अब, अब देखिए ये तो हम क्वेश्चंस बता रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पर जाएंगे तो हमारे यहाँ पर MCQs की, हमारी पॉलिटी की सीरीज़ भी चल रही है। ठीक है, पॉलिटीज़ की है और ये तो हम जीएस की आपको बता ही रहे हैं। इसी तरह से हमारे यहाँ मंथली मैगजीन है जिसमें current affair, most important current affairs को कवर किया जाता है। हमने 2023 की ईयरली मैगजीन बना रखी है जो कि दो पार्ट में कवर हो रखी है। ठीक है, इसी तरह से पूरे साल के जो स्पोर्ट्स हैं 2023 के, वो भी हमने कवर कर रखे हैं। अगर आपको ट्रिक्स से पढ़ना है, ट्रिक्स पढ़ना बहुत आसान हो जाता है, कभी कभार हमें याद नहीं रहता तो हम ट्रिक्स को देख लेते हैं, तो वो भी हमने कवर कर रखी है बहुत सारी। और अगर आपको मेंस आंसर राइटिंग के इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स देखने हैं तो हम वो भी हम करवाते हैं। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है छठवां, which of the following tiger reserve has the highest density of tigers in India. यहाँ पर देखो क्वेश्चन को समझो कि क्या बोला क्या है कि कौन से टाइगर रिजर्व में बाघों का घनत्व, यहाँ घनत्व की बात हो रही है। घनत्व का मतलब है, घनत्व का मतलब जैसे कि मानो दो एरियाज हैं, ठीक है, तो जहाँ पर गिच्ची पिच्ची पॉपुलेशन है, बहुत पास पास, बहुत पास पास है पॉपुलेशन, तो जहाँ ज़्यादा पॉपुलेशन, पॉपुलेशन पास पास होगी और एरिया कम होगा, ठीक है, जैसे कि मानो ये है दस किलोमीटर स्क्वायर और ये भी दस किलोमीटर स्क्वायर था, लेकिन यहाँ पर है मानो पाँच सौ बाघ हैं और यहाँ पर सिर्फ पचास बाघ हैं, तो ये खुले खुले रहेंगे, है ना। तो घनत्व किसका ज़्यादा हुआ, इसका घनत्व ज़्यादा हुआ और इसका घनत्व कम हुआ। तो इसी तरह से यहाँ पर डेंसिटी की बात करी जा रही है, मतलब घनत्व, कि सबसे ज़्यादा घनत्व टाइगर्स की पॉपुलेशन कहाँ पर है, तो वो है कॉर्बेट नेशनल पार्क में। कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पर है, वो है उत्तराखंड में है, ठीक है, उत्तराखंड में है। अच्छा, अब ये जो बांदीपुर टाइगर रिजर्व है वो कहाँ पर है, ये कर्नाटका में है। नगरहोल ये भी कर्नाटका में है और कान्हा है मध्य प्रदेश में है कान्हा। अब अगर हम इस डेंसिटी को ही देखें तो डेंसिटी में सबसे पहले कॉर्बेट आ गया जो हमने करा है अभी। कॉर्बेट के बाद सेकंड नंबर पर है ये बांदीपुर जो हमने ऊपर देखा है ऑप्शन में जो हमारा है, बांदीपुर के बाद है नगरहोल, ठीक है। अच्छा, अब इंडिया अकेला ऐसा वर्ल्ड में कंट्री है जिसमें कि पिचहत्तर परसेंट टाइगर्स की पॉपुलेशन इंडिया में ही है, ठीक है। अब ये हुई कैसे, देखो भैया इंडिया को ये सौभाग्य प्राप्त हुआ, देखो इंडिया ने टाइगर की कंजर्वेशन के लिए एक प्रोजेक्ट टाइगर चलाया था। कब चलाया था, उन्नीस सौ तिहत्तर में चलाया था, ठीक। यहाँ पे टाइगर को बचाने के लिए प्रोग्राम चलाया गया था, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो आगे चलते हैं। अब यह है which of the following articles of Indian constitution is related to minority institution, मतलब भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के शैक्षिक संस्थानों की स्थापना का प्रावधान है। अल्पसंख्यक मतलब क्या है कि जो कि हमारे देश में बहुत ही कम संख्या में हैं जो लोग, ठीक है। आर्टिकल 29, 30, 32 या 32 या फिर है 26, तो इसका सही आंसर है आर्टिकल 30, ये आंसर है, ठीक है। अब देखो इसके अंदर क्या है कि अब अल्पसंख्यक कौन लोग होते हैं जो कि बहुत ही कम संख्या में है, जैसे कि जैसे कि एग्जांपल जैसे कि बुद्धिस्ट हो गए, जैन हो गए, पारसीज हो गए, ऐसे ही कई सारे समूह है ना जो बहुत ही कम संख्या में है हमारे देश में जो रहते हैं, वो माइनॉरिटी मतलब अल्पसंख्यक में आते हैं। तो यहाँ पर संविधान ने आर्टिकल 30 में ये अधिकार दे रखा है कि ये माइनॉरिटी के जो लोग हैं, पॉपुलेशन जो है, वो अपने एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस खोल सकते हैं, ठीक है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन। अच्छा, आर्टिकल 29 में अगर देखें, कभी कंफ्यूजन हो जाता है कि 29 या 30 में अगर देखें तो 29 में एनी सेक्शन की बात दे रखी है, ये माइनॉरिटी के लिए, स्पेशली माइनॉरिटी के लिए नहीं है। इसमें एनी सेक्शन के से मतलब है कि मेजॉरिटी और माइनॉरिटी ये दोनों के ही संरक्षण के लिए है। जैसे कि चाहे मेजॉरिटी की पॉपुलेशन हो या माइनॉरिटी की पॉपुलेशन हो, दोनों को ही ये अधिकार है कि वो अपनी भाषा, मतलब अपनी लैंग्वेज को, अपनी स्क्रिप्ट को जो उनकी लिखी हुई है, या अपने कल्चर को प्रिजर्व करने का अधिकार दिया हुआ है, कंजर्व करने का अधिकार दिया गया है आर्टिकल 29 में, ठीक है। अब आर्टिकल 32 जो कि फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड है कि यहाँ पर हमारे फंडामेंटल राइट्स की प्रोटेक्शन दी गई है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ का राइट है, ठीक है। इसी तरह से आर्टिकल 26 को देखते हैं तो यहाँ पर हर धर्म को अपने रिलीजियस अफेयर्स, कौन से रिलीजियस अफेयर्स को, अ, मैनेज करने की आज़ादी दी गई है, फ्रीडम दी गई है। और यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि यहाँ पर कलेक्टिव फ्रीडम दी गई है, मतलब बड़े-बड़े समूहों को लेकर चला गया है कि पूरा हिंदू धर्म, पूरा मतलब पूरा मुसलमान के लोग, पूरा हिंदुओं के लोग, पूरे बड़े-बड़े क्रिश्चियंस के लोग, पूरा यहाँ पे एक ग्रुप की बात करी गई, इंडिविजुअल की बात नहीं करी गई है। अगर इंडिविजुअल की बात है तो वह आर्टिकल 25 में होती है इंडिविजुअल की बात। चलो आगे चलते हैं। अब है क्वेश्चन नंबर आठवां, यह है Dukono volcano. Dukono volcano space recently seen in, कहाँ पर डुकोनो ज्वालामुखी, ज्वालामुखी कहाँ पर स्थित है? यहाँ ज्वालामुखी की बात हो रही है, ठीक है। तो इटली, इंडोनेशिया, न्यूजीलैंड या यूएसए, तो इसका सही आंसर क्या है? इंडोनेशिया। अब देखो ये डुकोनो वोल्केनो जो है ये एक्टिव वोल्केनो है, पहली बात तो ये है एक्टिव वोल्केनो। अब एक्टिव वोल्केनो क्या होता है? देखो वोल्केनो जो है ना वो थ्री कैटेगरीज में डिवाइड है, पहली बात तो हम ये देख लेते हैं तीन कैटेगरीज में कौन कौन से हैं। एक होता है एक्टिव, एक है डॉर्मेंट, ठीक है, और एक है एक्सटिंक्ट, ठीक। अब एक्टिव वोल्केनो वो होते हैं जो कि थोड़े थोड़े समय पर फटते रहते हैं, साल मतलब सौ दो सौ साल में फटते ही रहते हैं, इनकी यही खबरें आती रहती हैं और लगातार आगे भविष्य में भी फटते रहेंगे। पहले भी ये ज्वालामुखी फटे थे, ठीक है ना, साठ दस साल फटते रहते हैं कि पहले भी फटे थे, अभी प्रेजेंट में भी, पास्ट बोलो, प्रेजेंट बोलो और फ्यूचर में फटते रहेंगे। यहाँ पर ये प्रेडिक्शन करी जाती है। और डॉर्मेंट में क्या होता है? डॉर्मेंट में ये है कि पिछले पास्ट में तो वो नहीं फटे, ऐसी कोई उनकी न्यूज़ नहीं आई, नहीं फटे, लेकिन भविष्य में एक्सपेक्टेशन करी जाती है कि ये फटेंगे। ये हो गया डॉर्मोन और डॉर्मेंट। और एक्सटिंक्ट में ये होता है कि जो पिछले कई वर्षों से नहीं फटे, लेकिन ये आशा करी जाती है कि वो आगे भी नहीं फटेंगे। ये हो गया एक्सटिंक्ट, कि बिल्कुल एक्सटिंक्ट मतलब ख़त्म हो गए। और डॉर्मेंट मतलब कि अभी वो एकदम शांत बैठा है, सो रहा है, ठीक है, डॉर्मेंट का मतलब ये हो गया। और एक्टिव मतलब कि वो एकदम जो चुस्त दुरुस्त चलता फिरता एकदम बिल्कुल, पहले भी फूट रहा था अभी फूट रहा है, वो एकदम एक्टिव है, कल भी काम कर रहा था आज भी काम कर रहा है और आगे आने वाले समय भी काम करेगा। तो ये हो गया डुकोनो वोल्केनो, एक्टिव वोल्केनो है, ये याद रखना इंडोनेशिया में है। तो ये थे हमारे आठ क्वेश्चंस। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। आपका कोई सुझाव है तो हमें बताएं। हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी लर्निंग।